हंड्रेड ऐसे sentences, सौ ऐसे वाक्य जो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज़ कर सकते हैं और अपनी english इम्प्रूव कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे sentences हैं जिसे कहीं ना कहीं हम रोज़ हिंदी में कहीं भी कभी ना कभी बोलते हैं और इन्हीं sentences को अगर हम english में लर्न कर लेते हैं तो हमारी english 100% इम्प्रूव हो जाएगी। चलिए अपने 100 sentences स्टार्ट करते हैं। यह झूठ है। It is a lie. यह सही है। This is right. यह गलत है। It is wrong या फिर this is wrong. समझ गए? Got it. Understood. समझ गए के लिए आप गॉट इट या अंडरस्टूड दोनों बोल सकते हैं। कौन है? Who is it? मैं कौन हूं? Who am I? कौन है वो? Who is that? यह कौन है? Who is this? वह कौन है? Who is there? मुझे पता है। I know. मैं जानता हूं। I know. मैं नहीं जानता हूं। I don't know. क्या तुम जानते हो? Do you know? मुझे सब पता है। I know everything. वो क्या है? What is that? मैं नहीं मानता। I don't believe. क्या हुआ? What happened? क्या हो रहा है? What is happening? जिसको शॉर्ट में बोला जाता है व्हाट्स हैपनिंग। समझ गए? यहां पे समझ गए जो है वो एक क्वेश्चन है, तो इसको हम बोलेंगे डिड यू अंडरस्टैंड। मैं कोशिश करूंगा। I will try. मैं कोशिश कर रहा हूं। I am trying. क्या तुमने कोशिश की? Did you try?
वह नहा रहा है। He is taking a bath. मैं बाजार जा रहा हूँ। I am going to market. क्या चल रहा है? What's going on? क्या बात है? What is the matter? तुम क्या कर रहे हो? What are you doing? तुम क्या सोच रहे हो? What are you thinking? तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for? उसका कोई भरोसा नहीं। He is not reliable. तुम्हारा कोई भरोसा नहीं। You are not reliable. इसमें मेरा क्या कसूर है? What is my fault in it? इसमें तुम्हारा क्या कसूर है? What is your fault in it? इसमें उसका क्या कसूर है? What is his और हर? लड़की के लिए हर और लड़के के लिए his. What is his fault in it? बैठ जाओ। Sit down. जल्दी करो। Hurry up. खड़े हो जाओ। Stand up. शर्माओ मत। Don't be shy. मेरे साथ चलो। Come with me. झूठ मत बोलो। Don't lie या don't tell a lie. इशारा मत करो। Don't gesture. चालाक मत बनो। Don't be smart. मुद्दे पर आइए। Come to the point. हल्ला मत करो। Don't make a noise. लड़ाई मत करो। Don't fight. तुम कौन हो? Who are you? कोई है क्या? Is someone there? झगड़ा मत करो। Don't make a quarrel. आप कब आए? When did you come? तुम क्या चाहते हो? What do you want? वह तुम्हारे जैसी दिखती है। She looks like you. कृपया करके धीरे बोलिए। Please speak slowly. जाने की ज़रूरत नहीं है। There is no need to go. हम लोग कोचिंग जा रहे हैं। We are going to coaching.
मैं अपने घर में हूँ। I am in my house. क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? May I come in? तुम खड़े क्यों हो? Why are you standing? मैं क्लास में बैठा हूँ। I am sitting in the class. अब मैं कुछ बोलूं? May I say something now? आज छुट्टी है। Today is holiday. Phone आ रहा है। The phone is ringing. मुझे गुस्सा मत दिलाओ। Don't make me angry. आपसे ये उम्मीद नहीं थी। I didn't expect this from you. तुम कहाँ से आए हो? Where have you come from? घबराओ मत। Don't panic. चिंता मत करो। Don't worry. मैं जल्दी में हूँ। I am in a hurry. क्या कहा तुमने? What did you say? जो हो गया सो हो गया। Let bygones be bygones. वह सोया हुआ था। He was asleep. मुझे तुम पर गर्व है। I am proud of you. बकवास मत करो। बेकार की बात मत करो। Don't talk nonsense. इसमें खास क्या बात है? या फिर इसमें ऐसा क्या खास है? What is so special in it? Short form में what's so special in it? मेरे पास नगद रुपया नहीं है। I don't have any cash. तुम कायर हो। You are coward. ये किसके लिए है? Who is it for? तुम डरपोक हो। You are timid या फिर you are coward. इसमें रोने वाली क्या बात है? What's there to cry?
क्या आप मुझसे क्रोधित हैं? Are you angry with me? आप मुझसे नाराज हैं क्या? Are you annoyed with me? मुझे लगता है I think. एक बात बोलूं? Do I say one thing? मैं पक्का आऊंगा। I will come for sure. ज़्यादा हंसो मत। Don't laugh too much. मैं जुबान का पक्का हूँ। I am a person of words. यहाँ से चले जाओ। Go away from here. तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you? आज वर्षा हो सकती है। It may rain today. अब आपकी तबीयत कैसी है? How are you now? मुझसे कौन मिलना चाहता है? Who wants to meet me? सुधर जाओ या फिर अपनी आदतें सुधारो। Mend your ways. वह तो बड़ा ही लीचड़ आदमी है। He is very sluggish. क्या ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? Is this your final decision? ये उनका आपसी मामला है। It is their mutual matter या फिर म्यूचुअल अफेयर। यह मेरी आखिरी चेतावनी है तुम्हें। This is my final warning to you. क्या तुम्हारे पास मोबाइल है? Do you have a mobile? मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूं। I am asking you something. मामला बिगड़ गया है। The matter has become serious. क्या तुम कुछ बोलना चाहते हो? Do you want to say something? मैं सुबह से काम कर रहा हूं। I have been working since morning. ये थे कुछ ऐसे sentences जो आप अपनी डेली लाइफ में कहीं ना कहीं बोलते ही हैं और इन्हें अगर आप english में बोलेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपके spoken स्किल्स इंप्रूव होंगे। कुछ ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए।